केंद्रीय विद्यालय से, केंद्रीय विद्यालय में जो रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन रिलीज हुआ था, भर्ती अभी आई थी और आपको पता है इसका जो एग्जामिनेशन है फरवरी में स्टार्ट हो रहे हैं। वेरियस पोस्ट वैकेंसीज थी, not teaching and non teaching post. अगर आपने इसमें आवेदन किया है तो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आपने भले ही किसी भी पोस्ट के लिए अप्लाई किया हो, सभी पोस्ट के लिए यहाँ पर एग्जामिनेशन डेट चेंज कर दी गई है। हम सारे जो भी पोस्ट है सभी पोस्ट का हम नोटिफिकेशन में क्लियर करेंगे। नोटिस आया है, आज का ही ये नोटिस है 9 फरवरी 2023 का। अगर आपने अभी तक विजिट नहीं किया तो वीडियो को एंड तक देखिएगा, आपको आपकी पोस्ट के बारे में जानकारी, आपका एग्जामिनेशन कब होगा, सभी पोस्ट के लिए, आपने teaching के लिए किया हो या नॉन teaching के लिए, सभी पोस्ट के एग्जामिनेशन डेट को लेकर के ये नोटिस है। ओके सो Friends, मैं हूं आस्था एंड वेलकम करती हूं आप सभी का अपने YouTube channel government job genuine notification. So ये रहा वो नोटिस और यहाँ पर आप देख रहे हैं डेट भी 9 फरवरी 2023, आज को ही ये नोटिफिकेशन आया हुआ है। एंड यहाँ पर due to assembly election in some state, कुछ राज्यों में इलेक्शन है उसकी वजह से यहाँ पर जो डेट है कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट की ऑल पोस्ट, सभी पोस्ट के लिए यहाँ पर चेंज कर दी गई है। रिवाइज्ड शेड्यूल यहाँ पर जारी किया गया है जिस भी पोस्ट के लिए आपने अप्लाई किया है। तो चलिए हम एक एक करके सभी पोस्ट देखते हैं। सबसे पहले तो यहाँ पर है असिस्टेंट कमिश्नर पेपर फर्स्ट रहेगा, 7 फरवरी को हो गया है। असिस्टेंट कमिश्नर पेपर सेकंड 7 फरवरी को हुआ है, दो शिफ्ट है, सेकंड शिफ्ट है यहाँ पर। And principal paper first and principal paper first यहाँ पर दो शिफ्ट 1 और 2 8 फरवरी को हो गया है। 9 फरवरी आज यहाँ पर vice principal paper first, paper second and PRT music का पेपर है 9 फरवरी 2023। इसके साथ ही टीजीटी एसएसटी, टीजीटी एसएसटी के लिए जो डेट है वो है 12 फरवरी। टीजीटी एससी साइंस के लिए है 12 फरवरी। टीजीटी इंग्लिश एंड डब्ल्यूई के लिए है 13 फरवरी। TGT Hindi and TGT AE का जो एग्जाम होगा वो 13 फरवरी डेट रहेगी। टीजीटी मैथ का एग्जाम 14 फरवरी को। TGT Sanskrit and TGT P and H E के लिए अगर किया है तो 14 फरवरी सेकंड शिफ्ट है। शिफ्ट यहाँ पर देखते जाना आप। एंड पीजीटी हिंदी के लिए अगर किया है तो 17 फरवरी को एग्जामिनेशन आपका रहेगा। इसके बाद है पीजीटी फिजिक्स एंड कॉमर्स, इनके 17 फरवरी को रहेगा दो शिफ्ट में। And PGT chemistry and PGT history के लिए जो आवेदन किए हैं उनका एग्जाम 18 फरवरी को होगा। पीजीटी मैथ एंड जियोग्राफी का 18 फरवरी सेकंड शिफ्ट। एंड इसमें PGT bio and PGT biotech है तो यहाँ पर एक ही शिफ्ट है 20 फरवरी 2023। हिंदी ट्रांसलेटर का होगा 20 फरवरी 2023, दो शिफ्ट है यहाँ पर।
नेक्स्ट यहाँ पर हिंदी ट्रांसलेटर हो गया। प्राइमरी टीचर का है 21 फरवरी को एग्जाम होगा। प्राइमरी टीचर 21 फरवरी, दो शिफ्ट वन और टू में। एंड नेक्स्ट है primary teacher finance officer, primary teacher और फाइनेंस ऑफिसर का रहेगा यहाँ पर 22 फरवरी को। Primary teacher and assistant engineer civil का एग्जाम होगा 22 फरवरी को। PGT English and PGT economics का होगा 23 फरवरी को। पीजीटी सीएस का होगा यहाँ पर 23 फरवरी 2023 को। इसके बाद प्राइमरी टीचर के लिए अगर आपने आवेदन किया है तो प्राइमरी टीचर का यहाँ पर है चौबीस फरवरी से लेकर के 24, 25, 26 और 28 फरवरी, ठीक है, 27 को नहीं है, 24, 25, 26 और 28 को। जूनियर सेक्रेटेरिएट असिस्टेंट का रहेगा एक शिफ्ट यहाँ पर 1 मार्च 2023 को जूनियर सेक्रेटेरिएट असिस्टेंट का रहेगा। इसके बाद हम बात करेंगे नेक्स्ट, तो यहाँ पर है junior secretariat assistant, shift wise यहाँ पर दी गई है फर्स्ट सेकंड फर्स्ट सेकंड में। तो यहाँ एक एक मार्च, दो मार्च और उसके बाद चार मार्च को रहेगा और पाँच मार्च को भी रहेगा फर्स्ट शिफ्ट में। स्टेनोग्राफर ग्रेड सेकंड के लिए पाँच मार्च को रहेगा, लाइब्रेरियन के लिए छः मार्च को रहेगा, दोनों shift first second. And assistant section officer and senior secretariat assistant का 11 मार्च को रहेगा। यानी 7 फरवरी से लेकर के 11 मार्च तक आप सभी के सभी पोस्ट वाइज यहाँ पर आप देख लीजिए आपका एग्जामिनेशन कहाँ पर होगा। अगर आपने आवेदन किया है, सभी जो पोस्ट है सभी के लिए यहाँ पर इन्फॉर्म कर दिया गया है, सभी की डेट डिक्लेयर कर दी गई है। सो अगर आपने आवेदन किया आप इस लिस्ट को चेकआउट कर लीजिए और आपका जिस भी डेट में एग्जामिनेशन हो आप अपनी तैयारी रखिए। आशा करती हूँ वीडियो पसंद आया हो तो लाइक एंड शेयर कीजिए। Thank you.